सबी को नमस्ते मैं हूं नीलम और मेरी किचन साला में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए चटपटे तीखे गाजर के अचार की रेसिपी गाजर का अचार खान में बहुत स्वादिश्ट लगता है और ये शिर्फ 5-10 मिंट में ही बनके तयार हो जाता है इस अचार को आप चपाती, परांठे, नान, पूरी, वटूरे के साथ खा सकते हैं और चटपटे अचार के मजे ले सकते हैं तो फिर चलिए बनाना शिरू करते हैं गाजर का अचार बनाने के लिए मैंने आदी किलो गाजर ली हैं और गाजरो को मैंने अच्छे से दो के साफ कर लिया है इनको हम आगे और पीछे दोनों साइड से काट लेंगे और इनका छिलका उतार देंगे इस तरह से अब इसके मैं 4 pieces कर लेती हूँ दो-दो इंत के मैंने pieces बना लिये हैं जो सबसे आगे का पतले वाला हिस्सा था उसके हम 2 pieces कर लेंगे और दूसरे वाले हिस्से के मैं यहां 4 pieces कर लूँगी और उसके बाद के 6 pieces करेंगे और सबसे मोटा जो last वाला हिस्सा था उसके हम 8 pieces कर लेंगे और यह देखे इस तरह से हम इसके पतली-पतली slice काट लेंगे इसी तरह सारी गाजरों को हम छील के काट लेंगे और यह देखे इनको मैंने इस तरह से बतला-पतला काट लिया है इनको हम आदे गंटे के लिए दूप में रख देंगे ताकि जो थोड़ा वहत मोश्चर होगा इसमें वो निकल जाएगा और यह देखे गाजरों को मैंने आदा गंटा दूप में रख दिया था अब इसमें हम मसाले अड़ करेंगे इसमें मैं डाल रही हूँ एक चमच फुल बर के नमक नमक आप थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं और अच्छे कलर के लिए एक चोथाई चमच हल्दी डाल देते हैं और एक चमच फुल बर के यह मैं डाल रही हूँ कसमेरी लाल मिर्च कस्मेरी लाल मिर्च ज्यादा तीखी नहीं होती और कलर बहुत अच्छा आएगा इसके जगे आप जो नॉर्मल घर में लाल मिर्च का पाउडर होता है वो भी डाल सकते हैं अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये दो-तिन चमच पीली दरदरी पीशी हुई सर्सों गाजर के चार में ये पीली सर्सों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है पीली सर्सों ना हो तो आप राई भी पीश के डाल सकते हैं ये देखिए मैं आपको पीली सर्सों और राई में डिफरेंस दिखा देती हूँ पीली सरसों ये देखिए इस तरह के पैकेट मिल जाते हैं मार्केट में और ये पीली सरसों है और ये जो हलके ब्राउन कलर की है ये राई होती है और एक जो बिल्कुल ब्लेक कलर की होती है वो सरसों होती है तो मैंने यहां ये पीली सरसों डाली है और अब इसमें दो चमच ह देखने में बहुत अच्छी लग दिया है दो तिन पिंच हम इसमें हींग डालेंगे और यह आदे चमस से थोड़ी कम हम इसमें कलॉंजी डाल देंगे एक बार इनको मिक्स कर देते हैं अब मैं डाल रही हूं इसमें एक नीम्बू का रस नीम्बू का रस आप कम ज़्यादा कर सकते हैं मैं बाद में इसमें एक चमस विनेगर भी डालने वाली है और इसमें दो चमस सर्शों का तेल डाल देंगे ये वो ही तेल है जो किचन में हम यूज करते हैं कची गानी वाला तेल दो चमच डालेंगे बस ज्यादा नहीं डालेंगे और अच्छे से सारी चीजों को आप मिक्स कर देंगे तेल डालने से क्या होगा मसाले की अच्छी कोटिंग हो जाएगी और ये मसाला गाजरो के उपर चिपक जाएगा और ये देखिए ये मैंने लिया है विनेगर, सिर्का एक चमच इसमें मैं सिर्का डाल देती हूँ ज्यादा सिर्का नहीं डालना है, एक चमच ही काफी है सिर्का डालने से अचार की थोड़ी लाइप बढ़ जाती है एक बार इनको अच्छे से mix कर देंगे और ये देखिए इनको mix कर दिया है अब इसको हम ढखके एक दिन के लिए रख देंगे और बीच-बीच में mix करते रहेंगे अचार को मैंने एक दिन के लिए ढख दिया था और अब देखिए इनको एक बार मिक्स कर लेते हैं अचार अब पहले जितना सुखा नहीं रहा है गाजरों ने भी अपना मोश्चर छोड़ दिया है और जो हमने इसमें नमक डाला था नमक भी पिंगल गया है नमक का भी पानी हो गया है अब ये देखिए बिलकुल तयार है इस अचार को आप चाहें तो आज से ही खाना से रूख कर सकते हैं या एक दो दिन बाद भी खाना से रूख कर सकते हैं ये मैंने ले लिया है एक कांच का जार, जार को भी मैंने अच्छे से धो के दूप में सुखा लिया है, अगर कांच का जार लेंगे तो अचार की लाइफ थोड़ी बढ़ जाती है, जिस भी बरतन में आप अचार डालें, बरतन बिल्कुल साफ सुतरा और सुखा होना हैं और हमने इसमें ज्यादा तेल भी नहीं डाला अगर आप अचार को दो-तिन साल के लिए रखना चाते हैं तो आप एक कप सर्शों के तेल को अच्छा गरम कर लीजिए दूआ निकलने तक गरम कर लीजिए और जब वो बिल्कुल ठंडा हो जाए तो इस अचार के डिबे मे उसको डाल दीजिए फिर आपका अचार दो-तिन साल भी खराबनी होगा लेकिन ये अचार इतना कम है कि ये तो 10-15 दिन ही चलने वाला है इसलिए मैं इसमें ज्यादा तेल नहीं डाल रही ये ऐसे ही बहुत स्वादिश्ट लगेगा अगर आप भी गाजर का अचार बनाने आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलना फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई-बाई टेक केर थैंक यू